हलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे चैनल साइबर क्रीड में और आज का वीडियो काफे इंटेस्टिंग होने वाला है क्योंकि मैं आप यह लेकर आया हूँ टॉप्स के वेबसाइट और टॉप के रिसोर्सेज जहां पर जाके आप बिल्कुल फ्री में इतकल हैंग सीख सकते हैं तो उन सारे वेबसाइट और सारे रिसोर्सेज के बारे में जाने के लिए हमारे साथ बने रहे हैं आज के इस वीडियो में जो सबसे पेले हमारे लिस्ट में वेबसाइट है उसको देखते हैं ये वेबसाइट है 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 काफी पॉपिलर वेबसाइट है और आप में से कई लोगों ने इसका नाम भी सुना होगा इस website पे आप जाकर free में इस website को hack करने की कोशिस कर सकते हैं इस website में अलग-अलग level के challenges होते हैं और उसमें कुछ hint दिये होते हैं जिसकी मेंद से आपको उस challenge को complete करना रहता है और इसमें अगर आपकोई doubt है कोई ऐसा program related doubt जो hacking से relate करता है उसे आप यहाँ पे पूच सकते हैं और यहाँ पे काफी active members रहते हैं जो कि आपके answers का जबाब जल से जल आपको दे देंगे तो यह काफी बढ़िया वबसाइट है जो लोग begin करना चाहते है with some knowledge with some background knowledge इनके पास है वो आपने skills को test करना चाहते है तो उनके लिए काफी बढ़िया वेबसाइट है अगरा resource है यह हमारा यह Edureka का YouTube course जो कि इसकल hacking पे है Edureka educational videos बनाता है हर एक topic पे और वो YouTube पर कई videos free में भी डालता है जहांसे आप कई चीज़े सीख सकते हैं उसमें से यह एक hacking का भी field है यह beginning से लेकर advanced level तक की hacking सिखाता है इस 10 hours के course में अगर आप इस 10 hours के course को कर लेंगे तो आपको इतनी तो जानकारी हो जाएगी कि hacking क्या है hacking काम कैसे करता है एक hacker किसी चीज़ को किस प्रकार से सोचता है और से hack कैसे करता है तो यह एक बढ़िया resource उनके लिए है जो अभी beginner level पे है और hacking के field में जाना चाहते है अगला जो हमारा website है वो है hackaday यह website hardware specific target करता है और software को ही लेता है लेकिन जो इसका main focus है वो है hardware hacking के उपर जैसा कि आप जानते है हार एक device internet से connected होते जा रहा है IoT के अंतरगात जो कि है internet of things आजकल smart lights, smart televisions हर एक चीज़ smart होते जा रहा है smart doors लगते जा रहे है और इन सारे चीज़ों को internet से connect होने का जितना फाइदा है उतना ही नुकसान उन सारे चीज़ों को हम exploit कैसे करेंगे कैसे hardware की hacking की आती है अगर आप इस field में जादा interested हैं तो आप इस website पर ज़रू जाएं यह website काफी अच्छे resources से भरी पड़ी है जिसे से आप free में सीख सकते है हमारी अगली जो website है वो है hack in the box इस website की जो खास बात है वो है इसका hitv sec news section यह जो website है वो वाटप्रेस पर बनी हुई है और यह website आपको ऐसे features प्रोवाइड कराती है जो अब तक की बताय हुए websites नहीं प्रोवाइड कराते है जी हाँ यह website सारे latest hacking events के बारे में आपको बताती है और आपको technology से एकदम updated रखती है और cyber security field में जाना है तो आपको technology से हरदम updated रहना ही पड़ेगा यह website काफी अच्छी है और साथ ही में इस website पे हर एक topic का एक अलग section है और उस section में आप जाके उस particular topic का knowledge बढ़ा सकते है तो यह website आपको जरूर से जरूर चेक करनी चाहिए अगर आप cyber security field में जाना चाहते हैं तो जो हमाई list पे सबसे top पे website है उसका नाम है hacking tutorials अब हम जानेंगे यह website हमाई list पे top पे क्यों है इस website में आपको हर एक latest technology से related हर एक technology से related एक vulnerability मिल जाती है आपको vulnerability सर्च करने का भी इस website में option है किसी technology में क्या कमिया है वो सारी की कमिया इस website पे लिश्टेड रहती है जो भी दूसरे hackers पता करते हैं वो आके यहाँ पर पोस्ट कर देते हैं जिसे कि बाखी लोगों को उन्हें एक्स्प्राइट करने में असानी हो और साथ ही साथ इस website में आपको सारे वो tools और software भी मिल जाते हैं जो कि आपको hacking में कहीं न कहीं काम आने वाले हैं इस कानवर्स यह website काफी popular है और हर एक user जो की cyber security field में है इस website को जानता है तो यह सारी थी हैं हमारी list की सारी website और मैं अब एक bonus website देना चाहता हूँ जिसका नाम है security tube security tube एक video platform वाली security वाली website है जहां पर आपको video tutorials मिलते हैं लेकिन इस website का जो funda है वो थोड़ा ऐसा है कि आपको intermediate होना पड़ेगा cyber security field में तब आपको इस website पे कुछ topic समझ में भी आएगा नहीं तो आपको एक भी topic इस website का समझ में नहीं आने वाला है क्योंकि ये advanced level की hacking होती है जो कि normal लोग के समझ में नहीं आती तो ठीक है अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को subscribe करें हमारे वीडियो को like करें और साथ ही में वीडियो को सेर भी कर दें चलिए आप से मिलते हैं अगले वीडियो में